Dear students, Assalamualaikum. I am teacher Sobia. As you know, students, हमने unit 1 के 10 pages कर लिये हैं, जिसमें हमने reading, parts of bodies, कुछ activities भी perform की. अब हमारा topic जो चल रहा था, वो था senses. We have five senses. Smell, hear, touch, see and taste. आज हमने sense of hearing and smell read करना है. Okay, start reading. We hear with our ears. मतलब हम अपने कानों से सुनते हैं. We can hear birds singing. Birds के जो song सिंग करते हैं वो भी हम अपने कानों से सुनते हैं. We can hear the azan. Azan भी हम किसे सुनते हैं? अपने कानों से. यहां भी one class उन्हों ने हमें बताया हुए हम अपनी कानों की मदद से हर किसम की आवाज सुनते हैं. मतलब अपने ears की मदद से. अगर हमारे ears ना होते हैं तो हम कुछ भी नहीं सुन पाते. We smell with our nose. हम अपनी नाग से सुनते हैं. In the garden, बाग में, we often smell. हम आम तोर पर फूलों को सुनते हैं. They smell sweet and pleasant. इनकी खुश्पू अच्छी और खुश्गवार होती है. Level 1 जहां पर उन्हों नहीं में बताया हुआ है कि हम किसी भी किसम की खुश्पू अपने नाग से सुनते हैं. मतलब हम आपने nose की help से किसी भी किसम की smell सुन सकते हैं. Level 1 आज हमने जो page read किया है, इसमें हमने sense of hearing and smell read की. आपने इस page को अच्छे से read करना है और learn करना है. Goodbye students and take care all of you one class.